नमस्कार साथियों, मैं हूं एडवोकेट अशोक चौधरी। साथियों, आज कुवैत से रिलेटेड अपन बात करेंगे भाग तीन में। कुवैत के तीन तरह के मैंने वीज़ा आपको बताए थे, पहला कंपनी का, दूसरा सोन, तीसरा खादम। अब ये वीज़ा खादम का कैसे क्या होता है, इससे रिलेटेड बात करेंगे। पिछले वीडियो मैंने सोन के बारे में बताया था। तो खादम का वीज़ा कैसे होता है, कैसे अपने को मिलता है, इसका कितना खर्चा आता है, किस कंडीशन पे अपन काम कर सकते हैं, किस कंडीशन पे पुलिस इसमें पकड़ सकती है। तो चलिए अपन शुरुआत साथियों शॉर्टली तरीके से करते हैं। तो साथियों, इससे पहले आपको बताना चाहूँगा, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करने के साथ चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लिया करें, क्योंकि ऐसे वीडियो हर रोज रोज टॉपिक पे मैं डालता रहता हूं, जिससे आपको सही जानकारी मोटिवेशन मिल सके। तो चलिए साथियों शुरुआत करते हैं कुवैत जॉब। ठीक है, कुवैत जॉब से रिलेटेड मैंने बताया खादम वीजा। अब खादम वीजा क्या होता है मैं बता दूं। खादम वीजा का मतलब ये होता है, रब आपको मेरी लैंग्वेज में बता दूं, अपनी लोकल लैंग्वेज में खादम का मतलब साथियों ये होता है कि आप मान लीजिए वहाँ से कुवैत में आपका कोई दोस्त, रिश्तेदार, कोई भी बंदा रहता है, उसके थ्रू आपने यहाँ से आपके पासपोर्ट की कॉपी उनको मेल करी, उसके हिसाब से वहाँ से वीज़ा निकलता है। ये वीज़ा कौन सा होता है, जो रबाब, वहाँ पे रबाब बोलते हैं, यहाँ पे इंडिया में अपन सेठ बोल सकते हैं, मालिक बोल सकते हैं, ठीक है, जो बड़े बिजनेसमैन होते हैं उनकी बात करें तो वो वीज़ा उनसे खरीदा जाता है। ठीक है, ये उनको बोलते हैं रबाब। ठीक है, रबाब से वो वीज़ा वहाँ पे खरीदा जाता है। रबाब वीज़ा कौन सा देते हैं उनको, घरेलू नौकर। अब घरेलू नौकर में जैसे ड्राइवर हो सकता है, किचन हेल्पर हो सकता है, बागवानी, ऑफिस बॉय, वॉचमैन वगैरह, कोई भी ड्राइवर वगैरह, कोई भी ट्रेड का वो वीज़ा मान लीजिए मैंने वहाँ पे, मैं हूँ, मैंने वहाँ से किसी से दस वीज़ा ले लिए, जैसे इसने दो ड्राइवर नौकर, घरेलू नौकर के दे दिए, ड्राइवर का दे दिया, किचन का, बागवानी का, ऐसा करके एक आदमी से, एक रबाब से दस वीज़ा ले लिए। अब वो वीज़ा कौन से होते हैं मैं बता दूं, ये होते हैं घरेलू नौकर के वीज़ा। ठीक है, इस वीज़ा में आप घरेलू काम कर सकते हैं, उसको बोलते हैं खादम। खादम का मतलब आप घरेलू नौकरी इसमें कर सकते हैं, आप बाहर काम नहीं कर सकते आज़ाद होके। ठीक है, पासपोर्ट भी अगर अब आप चाहे तो अपने पास रख सकता है, क्योंकि वीज़ा तो इसने दिया घरेलू जॉब के लिए, तो पासपोर्ट तो ये रखेगा, लेकिन फिर भी सिस्टम तो होता है ये वीज़ा का। इसमें रबाब इनको बदले में तनख्वाह देगा, बदले में वहाँ पे अपने को काम करना है, इसको होते हैं रब, इसको बोलते हैं खादम। ठीक है, खादम वीज़ा। लेकिन वहाँ पे एक सिस्टम ये चल रहा है कि मान लीजिए वहाँ पे आपके कोई बंदे रहते हैं और उन्होंने इनसे वीज़ा ले लिया, ये रबाब उनका जानकार है, तो ये क्या करेगा, आपसे महीने के महीने दो सौ दिनार लेगा, आपसे लेगा, ये आपको देगा नहीं, आपसे लेगा, बदले में ये आपको छूट देगा कि आप जहां मर्जी काम कर लो, मेरी तरफ से छूट है आपको। ठीक है, तो फिर आप वहां पर कहीं पर भी ओपन होके ओपन बाग काम कर सकते हो, पासपोर्ट आप चाहो तो पास में रख सकते हो। जैसे आपका एक साल होता है, जैसे आपका एक साल होता है तो पासपोर्ट रिन्यू, वीजा रिन्यू ये कराएगा आपका। ठीक है, क्योंकि नौकर तो आप इनके घर पे रह रहे हो ना, कागजों में तो आप इनके नौकर हो, घर के घर में काम कर रहे हो, तो आपका वीजा एक साल बाद ये कराएगा, बदले में आपका जो खर्चा है सिस्टम से तो ये दे देगा, लेकिन आप तो बाहर काम कर रहे हो तो आपका लगेगा। ठीक है साथियों, तो इसको बोलते हैं खादम वीजा। अब इसको बात कर लेते हैं कैसे में, इसमें क्या होता है वैसे घरेलू नौकर के साथ, लेकिन पासपोर्ट पास में रख के आप आजाद काम कर सकते हो बाहर डायरेक्ट अपने हिसाब से, कहीं पर भी काम करो, कोई रोक टोक इसमें नहीं रहेगी। ठीक है, खर्चे की बात कर लेते हैं साथियों, खर्चा इसका लगभग ढाई लाख रुपए लगता है।
क्योंकि कुवैत का मैंने आपको बताया कि इसमें दिनार का भी महंगा पड़ता है ना, एक दिनार का दो सौ, सवा दो सौ रुपये बनता है, तो भैया फिर वीज़ा भी उसी हिसाब से मिलेगा, महंगा ही मिलेगा ना, ठीक है। तो खर्चा इसका लगभग ढाई लाख रुपये आता है कमीशन सहित। वीज़ा आने के बाद इंडिया में पचास हज़ार रुपये लग जाते हैं, जिसमें टिकट, इमिग्रेशन, पीसीसी दो लाख के करीब वहाँ लग जाते हैं। थोड़ा बहुत भैया जो वीज़ा देते हैं वो भी खाते हैं, रबाब भी खाते हैं, कमीशन खाते हैं, सीधी सी है, इसलिए वीज़ा महंगा पड़ जाता है। वही बात है, सोन में भी खाते हैं, कंपनी में भी खाते हैं, कमीशन बेस तो है ही सब जगह, बिना कमीशन तो कौन काम करवाएगा। तो इस तरह से ढाई लाख रुपए लग जाता है। एक साल का ये वीज़ा होता है, एक साल तक आप आराम से काम करो, ठीक है। एक साल बाद में आपको दोबारा रिन्यू करवाना पड़ेगा, लेकिन इसमें एक कंडीशन मैं बता दूं, आपको पुलिस बाहर काम करते हुए पकड़ सकती है, क्योंकि वीज़ा घरेलू नौकर का है आपका। जैसे आपके पास जो खा, खामा बना हुआ, खामा बोलते हैं, खामा वगैरह वो बना हुआ होता है, उसको चेक करेगी घरेलू नौकर, आप काम कर रहे हो आज़ाद में, डाल के अंदर इंडिया पे कर देती है। और हमारे रिश्तेदार बहुत से ऐसे आए हैं जिनको जा, जाने से एक महीने के अंदर पुलिस ने पकड़ा, इंडिया डाल दिया, उसकी जो भी खर्चा हुआ वो गया, ठीक है। कई बार अब आप अच्छे होते हैं, वो बोल देते हैं मैंने भेजा था, मेरी तरीके से काम, वो अब थोड़ा सपोर्ट ले लेते हैं दो सौ दिनार के पेटे, ठीक है। तो वो अगर समय पे पहुंच जाते हैं तो बच जाता है, अगर समय पे नहीं पहुंचा तो बंदे को फिर घर आना पड़ता है, इंडिया पैक कर देते हैं, तो गरीबी में आटा गीला हो जाता है, ठीक है। तो ये ये थोड़ा सा अलग थोड़ा है, रिस्की काम है ये, ठीक है साथियों। ओपन काम होता है इसमें, एक साल के बाद रिन्यू होने के बाद आप काम कहीं करो कोई दिक्कत नहीं आपको। अपने इस वीज़ा में कौन जाता है, जो एक्सपर्ट होता है वहाँ पे या रह चुका है वहाँ पे उनके जानकार है, उसके हिसाब से वीज़ा में जाना चाहिए, वरना दिक्कत है। अस्सी परसेंट काम वही है, कंस्ट्रक्शन में पीओपी का काम चलता है वहाँ पे, ठीक है साथियों। सैलरी की गम का इसका मेडिकल होता है, दो मेडिकल होते हैं, एक नॉर्मल होता है, वीज़ा आने के बाद में गम का मेडिकल आपका होगा, ठीक है साथियों। पीसीसी आपको करवानी पड़ेगी, इमिग्रेशन आपको करवाना पड़ेगा, उसके बाद ही आपकी फ्लाइट हो पाएगी। ये हो गया सिस्टम। अब इसमें पगार की बात करें तो लेबर आदमी कम से कम आठ से दस दिनार आराम से इसमें एक दिन में दस घंटे का, नौ घंटे का आराम से इसमें मिल सकता है। और कारीगर की बात करें तो बारह से पंद्रह दिनार तक आदमी आराम से इसमें कमा सकता है। सैलरी सोन में और खादम में सेम है, सैलरी में कोई डिफरेंस नहीं है, सिर्फ वीज़ा में डिफरेंस है। लेबर आदमी तीस से चालीस हज़ार रुपये तक कमा लेता है और जो कारीगर आदमी होता है पचास से साठ सत्तर हज़ार रुपये तक इसमें आराम से कमा लेता है, ठीक है साथियों। और समय की बात करें तो साथियों इसमें तीन से चार महीने छः महीने तक भी लग जाते हैं। कुवैत का वीज़ा मैंने पहले ही बताया स्ट्रिक्टली होता है, थोड़ा सा टाइम बहुत ज़्यादा लगता है इसमें। एज की बात करें तो कुवैत में जाने के लिए मिनिमम एज वहाँ की गवर्नमेंट ने ट्वेंटी वन ईयर्स रखी है, यानी इक्कीस साल का होने के बाद ही आप अप्लाई कर सकते हो, उससे पहले आप अप्लाई नहीं कर सकते। तो साथियों ये आपके खादम वीज़ा से रिलेटेड था, कुवैत के रिलेटेड था। फिर भी इसमें आपको कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट करें, मैं आपको आंसर दूंगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करने से आप चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि आने वाले टॉपिक पे आने वाले समय में इससे बढ़िया बढ़िया आपको जानकारी सही तरीके से गाइड आपको मिलती रहेगी, जिससे आप लोगों को फायदा हो सके, धोखाधड़ी का शिकार होने से बच सके। जय हिंद, वंदे मातरम।